ये है Dlink का D W A one three one U S B adapter. इसके ज़रिए आज हम Dlink के DVR को ऑनलाइन करेंगे। ये एक छोटा सा यूएसबी डिवाइस है, आप देख सकते हैं। ये इस पर सपोर्ट करता है। तो अभी हम DVR पर आ गए हैं। तो ये इसमें जो यूएसबी लगा हुआ है ये ब्लूटूथ है वायरलेस माउस का, तो ये हम इसे हटा देते हैं। ठीक है, तो अभी हम इसमें अपना जो Dlink का यूएसबी अडेप्टर है इसे लगाते हैं। ये मैंने इसमें लगा दिया है। तो अभी हमें वायरलेस का माउस चलाना है तो ज़रूरत पड़ेगी, इसे भी हम लगा देते हैं। आपके पास वायर वाला है तो आप वायर वाला लगा लें। ये एयरटेल का हॉटस्पॉट है, इसे आप ऑन कर लीजिए। तो ये ऑन करने के बाद अब जाइए अपने DVR की स्क्रीन पर, राइट क्लिक करके मेनू में जाएं और नेटवर्क पर जाएं। यहाँ पर आईपी एड्रेस पर क्लिक करें, यहाँ पर नेटवर्क पर जाएं, उसके बाद वाईफाई पर क्लिक करें और फिर सर्च पर जाएं। सर्च पर जाने के बाद यहाँ एसएसआईडी में आपका एयरटेल का हॉटस्पॉट शो होगा, इस पर क्लिक कीजिए। ये एसएसआईडी उठा लेगा और यहाँ पे आप पासवर्ड डाल दीजिए। फिर इसे इनेबल और डीएचसीपी को भी इनेबल कर दीजिए, फिर अप्लाई कर दीजिए। इसके बाद ट्रांसफ़र पर जाइए। ट्रांसफ़र जाने के बाद इसे भी इनेबल कर दीजिए और अप्लाई कर दीजिए। अभी क्लाउड डिसेबल आ रहा है इसमें, तो अभी एडवांस में जाते हैं एक बार, फिर हम बैक नेटवर्क पर आते हैं और यहाँ वाईफाई पे आएंगे। यहाँ देखेंगे स्टेटस कनेक्टेड आ रहा है लिखा हुआ, तो ये अप्लाई कीजिए करेंगे और वापस चले जाएंगे स्क्रीन पर। ये हम DVR की स्क्रीन पर आ गए हैं। यहाँ राइट क्लिक करेंगे, मेन मेनू में जाएंगे और यहाँ पी टू पी पर क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ एक बार कोड दिखाई देगा क्लाउड आईडी के नाम से। ठीक है, अब चलेंगे हम फ़ोन के फ़ोन की स्क्रीन पर। यहाँ हमें एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। ठीक है, हम खोलेंगे गूगल प्ले स्टोर को।
ये हमने गूगल प्ले स्टोर खोल लिया है और यहाँ पर हम डालेंगे Dlink स्मार्ट CCTV डाल देंगे। ये हम मैंने इंस्टॉल किया हुआ है पहले ही, तो आप इंस्टॉल कर लें। तो अभी हम ओपन कर लेते हैं। रजिस्ट्रेशन पर जाएंगे। रजिस्ट्रेशन जाने के बाद आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम बना लेना है और यहाँ पर नीचे पासवर्ड बना लेना है और नीचे कंफर्म पासवर्ड डाल देना है। ये कंफर्म पासवर्ड डाल देते हैं हम यहाँ और नीचे हमें ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी, तो ईमेल आईडी यहाँ डाल देते हैं। सॉरी, गलत डाल दिया मैंने, अपनी ईमेल आईडी डालता हूँ सही से। ये ईमेल आईडी डाल दी और रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद में हम
फिर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद आपको लॉगिन पर ले आएगा। फिर यहाँ आने के बाद आपने जो यूज़र नेम बनाया है वो डाल दीजिए और पासवर्ड जो भी आपने बनाया था थोड़ी देर पहले रजिस्टर करते हुए वो यहाँ डाल दीजिए और फिर लॉगिन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद हमें जाना है डिवाइस पर,
मैनुअल एडिंग पे जाना है।
ठीक है, यहाँ डिवाइस का नाम डाल दीजिए और यहाँ पर हमें जो बारकोड को स्कैन करना पड़ेगा। बारकोड पर स्कैन करने से पहले हम इसमें पासवर्ड भी डाल देते हैं। जो DVR, आपके DVR का यूज़र नेम पासवर्ड है वो डालना है यहाँ। तो क्लाउड आईडी पर जाकर हम बारकोड पर क्लिक करेंगे, जो बारकोड स्कैनर था इससे स्कैन करेंगे। ऐसे करने के बाद सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद स्टार्ट लाइव व्यू पर जाइए। तो अभी कैमरे शो नहीं हुए हैं। स्टार्ट लाइव व्यू पर क्लिक करने के बाद जैसे ही आप लाइव व्यू पर आएंगे आपके कैमरे चल जाएंगे। ये देखिए आपके चारों कैमरे चल चुके हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी।
हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।